आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो में। आपके लिए लेके आए हैं फ्यूचर रिटेल और FEL के बारे में तीन लेटेस्ट खबरें रिलेटेड टू द डील. आइए चलकर शुरुआत करते हैं। ऑफिशियल न्यूज है over the weekend, over the holiday time, thirteenth and fourteenth evening तक ये न्यूज आई है। सबसे पहली खबर है लोन रिकास्ट ऑफर। किशोर बियानी जी अब अपने हाथ पैर ज्यादा जल्दी जल्दी चला रहे हैं, उनके एक्शन से लग रहा है। सबसे पहले तो एफबीबी ने जो उनका बिग बाजार है, दो घंटे की डिलीवरी शुरू कर दिया ऑनलाइन ऑर्डर्स पर कोविड के चलते हुए, और साथ ही साथ में अब ये जो लीगल बैटल चल रही है उसके चलते हुए उन्होंने लोन रिकास्ट ऑफर भी दिया है। इस लोन रिकास्ट का ऑफर का मतलब क्या है कि बैंक्स जो हैं, जो उनके लेंडर्स हैं, उनको 6,900 करोड़ का पेमेंट मिलेगा दो किश्तों में by end of this financial year, ताकि वो यहां पर इस लोन को फिर से रिकास्ट कर सकें एक दो साल के लिए, एक्सटेंडेड पीरियड के लिए लोन मॉरेटोरियम की तरफ से। कहां से लाएंगे कैश? अभी के हिसाब से अपने जो स्मॉल फॉर्मेट स्टोर हैं वो उनको सेलिंग करेंगे, ताकि ये लोन रिस्ट्रक्चर की जो एग्रीमेंट है विद लेंडर वो वर्कआउट हो सके। दोनों को टाइम मिलेगा जो यहां पर अभी लीगल बैटल की वजह से डिले हो रहा है डील में। आपको शायद पता ही हो, रिलायंस इंडस्ट्रीज ने सितंबर एंड तक के लिए इसका ऑफर एक्सटेंड कर दिया है, तो उस हिसाब से ये एक अच्छी प्रयास रहेगा इनका। यहां पर देखिए ऑफिशियल न्यूज है कि इन्होंने जो लोन रिकास्ट किया है उसके अलावा जो सेकंड न्यूज है हमारे पास में, वो इन्होंने सेबी, एनएससी, बीएसई दोनों को नोटिफाई किया है कि इनकी फ्यूचर एंटरप्राइज लिमिटेड की जो रिडीमेबल नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर हैं उनका जो फर्स्ट सीरीज है उनको उन्होंने डिफॉल्ट पेमेंट किया है। डिफॉल्ट पेमेंट क्या होता है? अगर आपने कोई दस परसेंट का पेमेंट फॉर एग्जांपल रखा है किसी पर्टिकुलर सिक्योरिटी के रेफरेंस में कि आप इतना इंटरेस्ट उसको पे करेंगे, तो वो उन्होंने यहां पर इंटरेस्ट जो था उनका पंद्रह करोड़ के आसपास का इंटरेस्ट था, जो कि टोटल लोन अमाउंट था तीन सौ करोड़ के आसपास, और ये छह महीने का लोन पीरियड में है, यहां से नवंबर इलेवेंथ अप्रैल तक। अब होगा क्या, इसको एक्सटेंशन मिलता है एक महीने का बाय डिफॉल्ट, इलेवेंथ मई तक इनको ये लोन रीपेमेंट करना है पंद्रह करोड़ के आसपास। तो पंद्रह करोड़ कोई बड़ी बात नहीं है, पर वो उनकी स्ट्रेटजी होती है कि उसको यहाँ पर अभी नहीं देंगे, कैश फ्लो कंटिन्यू करेंगे अपना, क्योंकि उनको एम्प्लॉयज की सैलरी या जैसे भी उनको मेंटेन करना है वो उस हिसाब से मेंटेन करते रहें। तो इसके हिसाब से यहाँ पर ये उनके लिए अच्छी खबर है। इस हिसाब से देखा जाए कि ये अभी फर्स्ट है, ऐसे कई बार हो चुका है और वो हर बार अपने लोन को रीपेमेंट कर चुके हैं। प्रिंट मीडिया की भी न्यूज है कि इनको जो ड्यू करना था बारह तारीख को वो उन नहीं पे कर पाए हैं, और इसके चलते हुए आगे चलकर ये या तो कहीं से कैश अरेंज करें या फिर कोई इनको सपोर्ट हैंड प्रोवाइड करे, जैसे रिलायंस ने पहले प्रोवाइड किया था कि यहां पर इनको वापस वो पेमेंट कर सके। आपको पता ही है Future Group और रिलायंस रिटेल दोनों ने जॉइंट वेंचर किया हुआ है उसके लिए अड़ंगा अड़ा रहा है अमेजन। अगर ये डील पूरी हो जाती है तो इनके सारे के सारे जो डेप्ट हैं वो रिलायंस इंडस्ट्रीज लेगा, इससे इनको थोड़ा फायदा मिलेगा। अब अगली खबर है related to Supreme Court. Supreme Court का जो यहां पर एक कम्युनिकेशन आई है to official communication through the lawyer of Amazon and the lawyer of Future Group. उन्होंने कहा है कि Amazon has filed a special leave petition before Honourable Supreme Court of India caption on this date, जहां पर वो बात कर रहे हैं कि जो हाई कोर्ट ने स्टे को कैंसिल कर दिया था, डील को स्टे कराया था पहले हाई कोर्ट में, और उसके बाद दो बेंचेस जज ने उस स्टे के ऊपर स्टे दे दिया, जिसके चलते हुए अभी यहां पर एनसीएलटी की प्रोग्रेस चल रही है। तो अभी अमेजन फिर से एक डिले टैक्टिक खेल रहा है। सुप्रीम कोर्ट में जो स्टे मिला है स्टे के ऊपर, उसके ऊपर स्टे चाहते हैं ताकि वन बेंच जज उसको अप्रूवल दे दे और यहां से फिर से एनसीएलटी का प्रोसेस जो है वो आगे फर्दर ना इंप्रूव हो सके। तो ये एकदम बहुत लो लेवल की पॉलिटिक्स चल रही है दोनों ग्रुप के बीच में, उसकी वजह से चैलेंज है आप और हम जैसे लोगों का पैसा फंसा हुआ है यहां पर। अब देखिए यहां पर प्रिंट मीडिया की भी न्यूज है कि got communication from Amazon that it has filed special leave petition before Supreme Court of India. दोस्तों अगर आप हमारे साथ फ्री वेबिनार ज्वाइन करना चाहते हैं तो 18 तारीख को या फिर उसके आगे की डेट में भी आप चाहें तो मेल ड्रॉप कर सकते हैं। और यहां पर नौ सौ रुपए की एडमिन फीस है। पिछले एक महीना पांच दिन से हमारे वन ऑफ द मेंबर को फोर्टी थाउजेंड का प्रॉफिट, फोर्टी परसेंट का प्रॉफिट हुआ है। Please consult financial adviser before investing and trading. Retail निवेशक इतने इंपॉर्टेंट क्यों है, रिटेल ग्राहक इतने इंपॉर्टेंट क्यों है? सब कंपनीज पे चाह रही है, चाहे आप अमेजन की बात करें, चाहे आप फ्लिपकार्ट की बात करें, चाहे आप टाटा ग्रुप की बात करें, चाहे आप रिलायंस इंडस्ट्रीज की बात करें, क्योंकि हमारे पास स्पेंडिंग पावर है और हर कंपनी हमारी स्पेंडिंग पावर की एक पाए का हिस्सा लेना चाहती है, जिसकी चलते हुए उनको अपना रेवेन्यू ग्रो करना है। तो ये इसीलिए हम बहुत इंपॉर्टेंट है उनके लिए। और चैनल का फाइव एफ रूल हमेशा ध्यान रखना। अगर इसका हम आज का भाव देखें इन सारी न्यूज, क्योंकि लेट न्यूज आई थी तब एक्टिव नहीं था मार्केट, चौदह तारीख की छुट्टी थी, तो आज फ्यूचर रिटेल का भाव फोर्टी फाइव रुपीज नाइनटी पैसे के आसपास अभी ट्रेड कर रहा है। FEL का भाव आठ रुपए नब्बे पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा है, दोनों रेड कैंडल बनी है। फ्यूचर कंज्यूमर छह रुपए पिछहत्तर पैसे, future lifestyle fashion fifty three rupee forty पैसा, future supply chain seventy four rupees, FMNL तेरह रुपए नब्बे पैसे। तो सारे के सारे स्टॉक एक परसेंट से लेकर चार परसेंट तक गिरे हुए हैं अभी मार्केट के रेफरेंस में देखा जाए तो। क्या हम अभी भी पोजीशन उठा रहे हैं? जी हाँ, हम अभी भी पोजीशन अक्यूमुलेट कर रहे हैं, क्योंकि हमारा पिछले क्वार्टर का जो फाइनेंशियल एक्टिविटीज थी, जो प्रॉफिट था, वो सारा का सारा हमने ट्रेडिंग अकाउंट में एज पर प्रोपोर्शनेट ट्रांसफर कर दिया था ट्रेडिंग अकाउंट से इन्वेस्टिंग अकाउंट में, और वो अब हमारे पास फ्री कैश अवेलेबल है जो कि हम डिप्लॉय कर रहे हैं ग्रेजुअल मैनर में। वी आर स्टिल बुलिश और हमारा target remains intact as long as deal can happen with the given ratio. ये टारगेट 170 अचीव करके ही रहेगा। इसमें सिर्फ टाइम की बात है, आपको टाइम एंड पेशेंटली वेट करना है। Investment is all about patience. अगर आप मंथली सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसके लिए मेल ड्रॉप कीजिए भवनादी नंबर सेवन कॉम। चार वीडियो प्रस्तुत हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय।